हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की वीडियो में फिर आप सभी लोगों के लिए लेके आ रखा हूँ पर्यावरण के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। तो दोस्तों अभी जो है आपका जो एग्ज़ाम्स है जो पर्यावरण का, वो जो है 12 अगस्त को होने वाला है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, इससे पहले मैंने आपके लिए जो है Environmental Science के और भी वीडियोस बनाई हुई हैं, तो आपको उन वीडियोस का लिंक जो है इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे दोस्तों मैंने आपके लिए जो है 2022 का जो क्वेश्चन पेपर है वो भी सॉल्व किया हुआ है, जिसमें आपके 100 क्वेश्चन जो 2022 में जून में पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चंस के आंसर वहाँ पे बताए गए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हुई है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे आपको जो है वीडियो का लिंक मिलेगा, उस पर आप क्लिक करके वो वीडियोस देख सकते हैं। और वहाँ पे दोस्तों मैंने प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है, आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करके जो भी इससे पहले Environmental Science के पर्यावरण के जो क्वेश्चंस जो वीडियो मैंने अपलोड किए हैं विथ आंसर, आप उनको भी वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की जो वीडियो है उसको स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूँ कि मैं भी आप ही की तरह एक स्टूडेंट हूँ। अगर यहाँ पे मैं आपको किसी क्वेश्चन का गलत आंसर बताता हूँ तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में उस क्वेश्चन का आंसर जो है राइट बता सकते हैं, अगर आपको पता है तो। तो चलिए जो पहला क्वेश्चन है आपका वो है पर्यावरण के दो प्रमुख घटक हैं। तो जो पर्यावरण के जो दो मुख्य घटक हैं वो हैं जैविक और अजैविक, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि निम्नलिखित में से कौन जैविक खाद के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? तो वो किया जाता है आपका राइजोबियम, ठीक है, राइजोबियम। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मिनीमाटा बीमारी का प्रमुख कारण है। तो जो मिनीमाटा जो बीमारी होती है उसका जो प्रमुख कारण है वो है पारा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की कड़ी चेतावनी वाली मात्रा है, तो वो है आपकी 300 ppm। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि संरक्षित जैवमंडल वह स्थान है जिसमें निम्नलिखित में से किसी एक को संरक्षित किया जाता है, तो वो किया जाता है पारिस्थितिक तंत्र को। तो दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को सभी लोग जो है अभी लाइक कर लीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं और आप Uttarakhand Open University से रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है और साथ ही में जो बेल आइकन है उसको भी ऑल पे प्रेस कर लेना है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आपको जो है Uttarakhand Open University से रिलेटेड वीडियोस दिखाई देने को मिलती हैं।
तो आपको क्या करना है दोस्तों, वो जो है चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके जाना है। तो चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है खाद्य श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता है। तो जो खाद्य श्रृंखला होती है जो उसमें प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं वो होते हैं पशु एवं चूहे। और दोस्तों यहाँ पे जो आपकी खाद्य श्रृंखला है उसमें से रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो एक बार जो है खाद्य श्रृंखला से जो रिलेटेड आपके क्वेश्चंस होते हैं आप उनको एक बार पढ़ लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मोटर कार के धुएं से निकला प्रदूषक जो मानसिक रोग पैदा करता है, तो वो होता है आपका सीसा। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर सीसा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था। तो जो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था वो मनाया गया था आपका 21 जून 2015 को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नीली क्रांति निम्न में से किससे संबंधित है? तो जो नीली क्रांति जो संबंधित है वो है मछली उत्पादन से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सर्वाधिक जैव विविधता किस देश में पाई जाती है? तो जो सर्वाधिक जैव विविधता जो पाई जाती है वो पाई जाती है ब्राज़ील में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। तो जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है वो मनाया जाता है आठ मार्च को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि टाइगर और शेर पाए जाते हैं। तो जो टाइगर और जो शेर पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं पश्चिमी बंगाल एवं गुजरात में। ठीक है, दो जगह पे जो है टाइगर और शेर पाए जाते हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ओजोन सतह संबंधित है। तो जो ओजोन सतह जो संबंधित है वो है आपकी ट्रोपोस्फियर से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मुख्य प्रदूषण करने वाला कारक है। तो जो मुख्य प्रदूषण करने वाला जो कारक है वो है सी ओ टू एवं एस ओ टू, ये दोनों जो है मुख्य प्रदूषण करने वाले कारक हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कौन सा वन संरक्षण से संबंधित है? तो जो वन संरक्षण से जो संबंधित है वो है आपका काजीरंगा अभ्यारण्य। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ओजोन गैस परत का क्षरण करती है, तो वो करती है आपकी पैराबैंगनी किरणों का। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारतीय संस्थान को पर्यावरण की पहरी कहा जाता है, तो वो कहा जाता है N E E R I को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पारिस्थितिकी की क्रियात्मक इकाई है। तो जो पारिस्थितिकी की जो क्रियात्मक इकाई होती है वो होती है पौधे एवं जंतु। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कौन सा जंतु विलुप्त की ओर है? तो जो विलुप्त की जो ओर है वो है आपका चिंपांजी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि क्योटो सम्मेलन हुआ था? तो जो क्योटो सम्मेलन हुआ था वो हुआ था आपका दक्षिणी कोरिया में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत में मृदा अपरदन का मुख्य कारण है। तो जो भारत में जो मृदा अपरदन का जो मुख्य कारण है वो है आपका वनों का कटाव। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि दे सॉरी टिहरी बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो यहाँ पे थोड़ा आ, लिखने में मिस्टेक हुई है। तो ये है आपका टिहरी बांध जो आ, बनाया गया है वो बनाया गया भागीरथी नदी, ठीक है, पर। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि फ्लोरा संबंधित है। तो जो फ्लोरा है वो जो है पौधों से संबंधित है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गंगा में सर्वाधिक प्रदूषण है। तो जो गंगा में जो सर्वाधिक जो प्रदूषण है वो है हमारे कानपुर में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पैराबैंगनी किरणों के कारण होता है। तो जो पैराबैंगनी जो किरणों के जो कारण होता है वो होता है ओजोन परत का संरक्षण संरक्षण, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जल जनित बीमारी है। तो जो जल जनित बीमारी होती है वो होती है टाइफाइड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कौन सा ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत नहीं है? तो जो ऊर्जा का जो पारंपरिक स्रोत नहीं है वो है पवन ऊर्जा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी कि नर्मदा बचाओ आंदोलन में निम्न में से कौन संबंधित है? तो वो है आपकी मेघा पाटकर। ये क्वेश्चन दोस्तों ये आपकी जो आ, इससे पहले वाली वीडियोस भी है उसमें भी पूछा गया है। तो आपको क्या करना है, ये क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। और यहाँ पे जो कुछ क्वेश्चन जो आपके आ, पहले वाली वीडियोस में मैंने बताए हुए हैं वो भी यहाँ पे रिपीट होंगे, तो वो क्वेश्चन आपके इम्पोर्टेंट होंगे दोस्तों। और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हुई है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे आपको जो है प्लेलिस्ट बनी हुई मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जनसंख्या के सिद्धांत पुस्तक किसने लिखी थी? तो जो जनसंख्या के सिद्धांत जो पुस्तक लिखी है वो लिखी है टॉमस रॉबर्ट माल्थस ने। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ऊर्जा का अपरिवर्तनीय स्रोत है। तो जो ऊर्जा का जो अपरिवर्तनीय स्रोत है वो है सौर ऊर्जा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि 2004 सुनामी त्रासदी का कारण था, तो वो था ज्वालामुखी का फटना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रभाव होता है, तो वो जो ऊर्जा का प्रभाव होता है पारिस्थितिक तंत्र में वो होता है एकदिशीय। और दोस्तों यहाँ पे जो आपके सौ नंबर का जो आपका Question paper होगा इसमें आपके पाँच या दस क्वेश्चन जो है आपका जो है पारिस्थितिक तंत्र से ही आने वाले हैं। तो एक बार आप जो है पारिस्थितिक तंत्र को जो है एक बार ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आ, किस पेड़ से बायोडीजल प्राप्त होता है? तो जो बायोडीजल जो प्राप्त होता है वो होता है जेटोरपा जो पेड़ है उससे।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि चेरनोबिल त्रासदी का कारण था। तो जो चेरनोबिल जो त्रासदी का जो कारण था वो था नाभिकीय संयंत्र में विस्फोट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वायुजनित रोग है। तो जो वायुजनित जो रोग है वो है अस्थमा और निमोनिया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गोबर गैस का मुख्य घटक है। तो जो गोबर गैस का जो मुख्य घटक होता है वो होता है मीथेन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है। तो जो सबसे स्थायी जो पारिस्थितिक तंत्र है वो है आपका समुद्र। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कौन सा पिरामिड सदैव सीधा होता है। तो जो जैव भार का जो पिरामिड होता है दोस्तों वो जो है सदैव सीधा होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक खाद्य श्रृंखला में शेर होता है। तो जो एक खाद्य श्रृंखला में जो शेर होता है वो होता है तृतीयक उपभोक्ता। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आबादी क्षेत्र के निकट सड़क यातायात का अधिकतम स्वीकृत ध्वनि स्तर है, तो वो है आपका 85 डीबी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि संपूर्ण वैश्विक कार्बन की लगभग सत्तरी सेवेंटी प्रतिशत मात्रा होती है, तो वो होती है आपकी वनों में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि प्रकृति में सर्वाधिक संख्या में प्रजातियां पाई जाती हैं। तो जो प्रकृति में जो सर्वाधिक संख्या में जो प्रजातियां पाई जाती हैं वो पाई जाती हैं कीट पतंगों की। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कौन सा प्रदूषण फेफड़ों में बाइफोसिस पैदा करता है या गांठ पैदा करता है, तो वो करता है आपका सी एफ सी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मरुस्थलीकरण का कारण है। तो जो मरुस्थलीकरण का जो कारण है वो है आपके, देखिए जो आपको तीन ऑप्शन दे रखे हैं, अतिचरान, खनन, वन कटान, ये तीनों आपके जो है राइट आंसर है, तो उपरोक्त सभी। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका कि वर्ष 2011 में परमाणु ऊर्जा संयंत्र विस्फोट हुआ। तो 2011 में जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र विस्फोट हुआ वो हुआ चिली में, ठीक है। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एड्स विषाणु में होता है, तो वो होता है आपका आर एन ए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पारिस्थितिकी तंत्र में सामान्यतया खाद्य स्तर की अधिकतम संख्या होती है, तो वो होती है आपकी तीन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ऊर्जा का नवीकरण स्रोत है, तो जो ऊर्जा का जो नवीकरण स्रोत है वो है पवन एवं मृदा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मछलियाँ गंदे पानी में निम्न कारण से मर जाती हैं। तो जो मछलियाँ जो गंदे पानी में जो मरती हैं वो मरती हैं आपकी गंदे पानी द्वारा छोड़े गए रोगजनकों के कारण। फिर दोस्तों आपका लास्ट क्वेश्चन है आज का। और दोस्तों इससे पहले वाली जो वीडियोस मैंने अपलोड की हुई है Environmental Science की, जिसमें आपके लिए तीन वीडियो अपलोड की गई हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हुई है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, आपको वहाँ पे वीडियोस के आइकन मिलेंगे, आप उन पे जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। या तो आपको लास्ट में जो है आपको साइड में कुछ इस प्रकार से यहाँ पे आपको एक प्लेलिस्ट शो होगी, तो आप उस पर भी क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि आ, पानी के प्रदूषण के मुख्य स्रोत हैं। तो जो पानी के जो प्रदूषण के जो मुख्य स्रोत हैं वो हैं आपके औद्योगिक कचरा, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आपके 50 क्वेश्चन Environmental Science के। तो अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी हुई है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस पर क्लिक करके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।